सब्सक्राइब करेंगे वीडियो को अप्लिकेशन को ओपन करेंगे वीडियो को एकदम ध्यान से और यहां से क्लिक करोंगे कुछ इस तरीका से आपका इंटरफिस देखने को मिल जाता है सबसे पहला काम करना यहां पर आपको साउंड को इंपोर्ट करों तो यहां से देख सकते हैं कि एक साउंड में इंपोर्ट कर लिया है ठीक है अब आपको इस वीडियो पर क्लिक करना है उसका बाद पर क्लिक करना है यहां से एक सक्ट आडियो कर देना है वीडियो को क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर लेना है अब आपका दूसरा काम क्या है जहां जहां पर वीड है जैसे पहला लिरिक्स कहां तक है दूसरा ल लोग की आबेट पास तेरी पहला वाड है ठीक है और यहां तक एक म्यूजिक है तो यहां से मेरा फोटो लगा तो फोटो में यहीं से लगा लेता हूं उसके लिए अब नेक्स्ट हम लोगा क्या काम है फोटो एड करना तो प्लस करते हैं मीडिया पर जाएंगे और अपना ग अब इस एरो की मदद से आपका इस फोटो को साइज को है बढ़ा लेना है मतलब कितना डिवरेशन इसको रखना बढ़ा लेना है ठीक है इसके बास यहां पर दूसरा फोटो आपको इसी तरीके से बढ़ा के रखने होंगे ठीक है देख लो एकदम बीड के ऊपर लेके जा पर मेरा बच गया है जैसे मेरा गाना चोटा है तो लास्ट वाला यहीं पर हम लगा लेते हैं ठीक है यह क्लियर है फिर कमदेशन कर दो और इसके बाद से देख लो कहां तक का साउंड है उतना ही आपको जरूरत है इसके बाद से इसको हम लोग यहां से चोड़ा कर देंग यहां पर लिखेंगे आबएट ठीक है ध्यान से देखो आबएट पास तेरी ठीक है ध्यान से देखो गाइस क्लियरली समझोगे हो गया अब यह देख लो यह टेक्स लिखने के बाद यहां पर आलाइन्मेंट का एक मिलते हैं एक बर क्लिक कर दो दोनों साइट से वीच व भीच में टेकस्टाब का हो जाएगा ठीक है अब कलर पे belong करना है रोबोट रेगुलर पे क्लिक करना है और इस फॉन्ट को ले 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 गाईश ठीक है यह वहाँ आप फॉन्ट बहुत यह असानी साब को अवलेबल कर दिया जाएगा ठीक है यह काम हो गया अभ यहां से चोटा करना है यहां से चोटा करना है चोटा कर सकते हैं तो आप अपने इस आप से रख लेना में 18 पे ही फिलाल के लिए रख रहा हूं ठीक है अब करते हैं इसके बाद से बॉडर इंसाइडों पे जाएंगे थर्ड वाले आप्सन पर यहां से इसको कर देगे ठीक अब यह देख सकते हो यहां पर यह टेक्स इतना दूर तक खाया है तो पहले हम लोग का काम यही करना है कि पहले कहां तक का बीट है वहां तक यह वाला मुझे कर लेने होंगे क्लियर रहे गाइस यहां तक उमीद है कि यहां तक एक दम क्लियली समझे होंगे अच्छा आप मेरा वीडियो में देखे थे तो यहां पर देखे होंगे कि यह बीच में कलर दूसरा था यह लास्ट वाला कलर दूसरा था और यह कलर दूसरा था वह कैसे करना है ध्यान से करो विर्थ को इदर से आपको कम करने ठीक है तो विर्थ को इदर से 15 करते हैं फिलाल के लिए बाद में अभी हम लोग चेंज करेंगे एंगल पर जाके एंगल को इदर से हम लोगो 90 डिग्री पर रखना है एक्जैक्ली 90 कर लो अब यहां पर एक चीज ध्यान देना यहां पर पास तेरी आट पास तरी किसको आप संपना चाहते हो ठीक है तो मालों कि पास जो है उसे को में कलर करना चाहता हूं तो वहां तक रख देते हैं विर्थ को रिख को इदर से हलका सा कम कर देदे आब देख लो यह ओ घ्लार। यह हो गया आप चा做法 कर 5 डंक शेंज लिख अ प्लिक करते हैं इफेक्ट पर जाएंगे और यहा पर आपको सर्च करने होंगे अब आपको करने यहां तो देखो मैं यहां पर सर्च कर रहा हूं फेडिन फेड आउट ले लिया स्टैंडर्ड सेटिंग्स को खुरेंगे इस देख सकतों यह वाला काम भी आपका completely हो गया यह काम हो गया अब आपको करने क्या है यह इसी तरीके से सारे टेक्स को आपको लिखके चले जाना है जितने भी टेक्स है सभी टेक्स को इसी तरीके से यहाँ पे करते हैं पूरा पूरा लिखते रहे जाएंगे बहुत बरबाद हो ठीक? यह काम आपका काम कम्पलीटली बनके रेडी होगा अब आपको टेक्स्ट वाला काम कप्लीट होना का Convention फौov Спाट फोटो में एक इफिक्ट लगाना है कि प्लिक करते हैं एफेक्ट पप जाएंगे यहां पर आपको सर्च करना होगियक्ट इफ आर अर ये लिखोगे आजाएगा एक फाफ इसको ले लोगे यहां से स्टैंजर्ट सेटिंग को क्लिक कर लो 네 फ्रिक्चल वार्प में सबसे पहले पोजीशन जो दिख रहा है ना फोजीशन पर बाइडिफॉल सेलेक्टेड रहते रहेगा शुरू में प्लस लगा दो इसके बाद से चले जाओ लास्ट में ठीक है लास्ट में प्लस कर दो इसके बाद से एक्स को और वाई को दो आपसन यहां पर आपको देखने को मिल रहा है आपको वाई पे क्लिक करना है वाई पे क्लिक करके इधर से आपको सिंपल सा इधर से आपको उन्नी सो कर देना है ठीक है यहां से उन्नी सो कर दो इसको हम लोग एक्जैक्ली उन्नी सर लग यहां पर आप चाहें तो लिख भी सकते हो यहां से लिख सकते हो easily तो यहां से मालो में लिख देता हो 1900 अरे यार लिखा नहीं रहा है चलो छोड़ दो यहां से 1900 कर देते हैं guys इसको और यहां से क्लिक करते हैं और यहां से मालो 1500 लिख देते हैं 15 00 कर देते हैं अब यह इफेक्ट देखो तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है ठीक है अब नीचे में और आपको एफेक्ट लगाना है magnitude पर आना है magnitude को यहां से 0.10 करने है ठीक है हो गया detail में वर्ल रहेगा और और गाइस अब गाइस यह जो है इसको आपको इसी तरीके से छोड़ देना है एफेक्ट पर जाना है एड़ एफेक्ट क्लिक करना है और त्रीड़ पर क्लिक करके कॉफी एफेक्ट कर लो बाकि जितने भी फोटो है सभी फोटो में सेम एफेक्ट को आपको अप्लाई कर देने होंगे ठीक है यह देख लो सारे फोटो में भी सेम एफेक्ट करेंगे तो यहां पर एड़ करना है ठीक है तो चलो उसको एड़ करते हैं वीडियो को गाईस तो प्लस करते हैं मीडिया पर जाते हैं उस वीडियो को यहां पर एड़ कर लेते हैं गाईस यह देख सकते हैं यह वीडियो मैंने एड़ कर दिया है वीडियो एड़ कर देने के बाद आपको करना क्या इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के ब्लेंडिंग पर क्लिक करो यहां से लाइटिंग पर क्लिक करो यहां से स्क्रीन को स्लेट कर दो ठीक है यह काम पहला आपका ठीक है अब यह जो आप ऐड किये हो ना यहां से सबसे पहला काम आपको करना है कि अपर प्रेव यहां से आपको भुलेख पाँट जो है ना यह दॉया से पूरा फूरा हट जाया लगा नहीं को यहां से हल्का सा कम कर देना है त्रेसोल को हलका सा काम कर लो फेदर को थोड़ा बढ़ा देना जो है जिरो पॉइंट से बढ़ा कर देना है ठीक है यह काम आपका कंप्रीट हो गया अब यह देखो तो कुछ इस तरह कैसे पूरा बैग्राउंड जो है पूरा रिमूव हो गया देखो कितना यूनिक लगने लगा काफी अच्छा लग रहा है इसमें कलर भी हम लोग आप चेंज कर सकते हैं जैसे मेरा वीडियो में आप देखे हो तो वहां पर बहुत सारे कलर आपको देखने को मिले होंगे तो इसके लिए इस पर क्लिक करते हैं एफ पर जाएंगे यहां पर आपको सर्च करने यहां से क्लिक कर लो हर्ट को ओपेन करो गाइस यहां से देखो जैसे कि यह बाइडिफोल्ट एक कलर को सलेक्ट रेड वाला तो यह देखो कैसा लग रहा है देखो एकदम जबदस्त आग कितरा लग रहा है इसको आपको जो भी चेंज करना चाहते हो यहां से बहुत ही आस हमें यहां से कॉपी लेयर कर लेने हैं और जहां जहां आपका फोटो थlington करने ने हैं यहां जहां आपका फोटो आपको बाइयर करना है वहां से जाएगा फिर यहां पे दूसरा 어느 के यहीं पेस कर देंना है फिर आपर लाच्ट में इस तरह का सफ करते आपको ज़्यादा फोटो तो ज्यादा फोटो आपको लाएग बाइंत्र सक्क्राइब करना भांजबा अजिकwind कि यहां से एक्सपार्ट कर दो वीडियो को गैलरी में से बजाएगा गाइस